ताकि आप हमारे podcast के बेस्ट हाइलाइट्स एंजॉय कर पाएं। इसलिए हमने अपने podcast को छोटी-छोटी क्लिप्स में डिवाइड कर दिया है और वो क्लिप्स आपको मिलेंगी इस चैनल पर। तो जल्दी से हमारे क्लिप्स चैनल Divay Agarwal को भी सब्सक्राइब कर दो। Aditya, thank you so much for coming to Aankhon Dekhi podcast. बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। And first of all congratulations for Munjya. It has been a superb movie.
Thank you.
Hundred crore कर लिया उस मूवी ने, तो बिग बिग ब्लॉकबस्टर, क्या बोलते हैं उसे, ब्लॉकबस्टर से भी ऊपर बोलते हैं ना कुछ।
या उसको क्या लोगों ने इतने अलग अलग नाम दे के रखे हैं ना। Some people call it sleeper hit, some people call it all time blockbuster. You know, I am very happy. मुझे बहुत इस बात की खुशी है कि आ, आप आंकड़े देखते हो और फिर आपको समझ में आता है कि उतने सारे लोगों ने फिल्म देखी है।
Correct.
So the numbers indicate the the number of people who have seen the film. और एज अ फिल्म मेकर मुझे हमेशा लगता है कि आप फिल्म बनाते ही हो कि आप मैक्सिमम लोगों लोगों को दिखा पाओ।
This is your first Hindi film.
This is my first Hindi theatrical film.
वाह।
और देखो, आठ फिल्में मराठी में बन चुकी है इसके पहले जो थिएट्रिकल थी, और उसके बाद ना when I when I was approached for this Maddock पे, तो उन्होंने मेरी एक ज़ॉम्बीवली नाम की फिल्म देखी थी जो ज़ॉम्बी horror कॉमेडी थी, और उसके बाद उनको लगा कि यार ये जॉनर में कुछ अलग किया जाए। और मेरे लिए ना बहुत इंपॉर्टेंट था कि अगर मैं हिंदी फिल्म बनाता हूँ कोई भी थिएट्रिकल के लिए, तो ना वो हिंदी फिल्म होनी चाहिए जो कल्चर जिसमें जिसको मैं जानता हूँ ना वहां से आनी चाहिए। तो Munjya kind of blend itself very very naturally. और एज you said कि ऑडियंस की बात कर रहे थे आप, uh, मुझे कभी नहीं लगा था कि मुंजा जैसे horror कॉमेडी देखने के लिए बच्चे, बूढ़े, औरतें इतने लेवल पे आएंगी।
बट ये आपने जैसे कहा कि रूट से आ रहा है, ये आइडिया कल्चर से आ रहा है, तो क्या सुना था आपने मुंजा के बारे में और कहाँ से आया ये कि मुझे मुंजा के ऊपर कुछ बनाना है?
हाँ, मुंजा के बारे में मैंने बहुत सुना था, लाइक बचपन से मैं गांव हमारे जाता था जो कोंकण में है, और मैं हूँ एक्चुअली पूना का, पर हमारा एंसेस्ट्रल गांव कोंकण में है, तो मैं कोंकण का ही लेजेंड है।
अच्छा, और कोंकण का ही लेजेंड है ये।
तो मैं कोस्टल कोंकण का जो पूरे गांव है उसमें से हमारा एक गांव है, और मैं जब भी कभी वहां गया हूँ वहां पे आ, मुंजा की स्टोरीज बच्चों को बहुत बताई जाती है कि वो पीपल के पेड़ पे मुंजा रहता है, और अगर आप बच्चे हो और अगर आप पीपल के पेड़ की तरफ रात को जाते हो तो मुंजा आपको छीन के लेके जाएगा। ये स्टोरी सुन के हम बड़े हुए हैं। तो ना मुंजा के बारे में जो डर था ना और फैसिनेशन भी था उस एज में, वो बहुत ज्यादा था। तो तब से मेरे दिमाग में, जहन में वो मुंजा बैठ चुका था कि ये कुछ तो है, कभी दिखता नहीं है, वो पेड़ पे रहता है। और मराठी में एक एक सेइंग है, बारह पिंपळावरचा मुंजा, मीन्स बारह पीपल के पेड़ पे रहने वाला मुंजा। और बारह क्यों? बिकॉज वो रेस्टलेस आत्मा है वो एक, तो वो एक पेड़ पे रहता नहीं है, वो अलग अलग पेड़ों पे रहता है, और पर वो पेड़ पीपल के पेड़ है।
हम्म।
तो हमेशा कोई भी पीपल का पेड़ दिखता था ना मुझे गांव में, मैं फट जाती थी यार, बोलता ये इसके नजदीक तो नहीं जाना है।
<laughs>
जब भी बड़े बड़े होते हो आप, तभी आपको लगता है कि चलो ये तो स्टोरीज थी जो दादी की कहानियां हम बोलते हैं।
हम्म।
अभी भी जब भी मैं जाता हूँ गाँव में ना, तब तो एक एक कम्युनिटी है जो उस पेड़ के नीचे वो कटा हुआ नारियल रखते हैं, या घर में अगर शादी है तो मुंजा को कोई प्रसाद देके कोई मंत्र बोल के जाते हैं। तो एक बिलीफ सिस्टम है जिसमें मुंजा अभी भी है। और मुझे लगता था जब से मैंने तुम्बाड़ देखी, तुम्बाड़ देखने के बाद मैं मैं सोच रहा था कि क्या फैसिनेटिंग इस तरीके से राही ने फोकलोर, इंडियन horror और पीरियड को कंबाइन किया था और उसकी ऑडियंस कल्ट ऑडियंस बनी थी।
हम्म।
अ, कंतारा देखी मैंने फिल्म और मुझे कंतारा देखने के बाद लगा जो कल्चर हमारा है ही नहीं, यानी डायरेक्टली महाराष्ट्रियन नहीं है, जो साउथ से आता है, ऐसे कल्चर को इतने बड़े लेवल पे पैन इंडियन फिल्म लोग देख रहे हैं।
हम्म।
तो फिर ये मुंजा जैसी स्टोरीज मेरे जहन में थी जो मुझे फिल्में बनानी थी।
हम्म।
When I met Maddock, तो मैडॉक ने मुझे मुंजा की स्टोरी बताई और मैं बोला यार ये तो मैं कब से ढूंढ रहा हूँ, तो मुझे ये ऐसे कुछ करना है।
हाँ।
मैं एक्चुअली ऑनेस्टली बताऊँ, मैं मुंजा अगर बनाता ना और अगर मैडॉक नहीं होता तो मे बी मैं उसको मराठी में बनाता, बिकॉज वो बहुत डायरेक्टली उस लैंग्वेज से आती है।
हाँ।
पर मैं मैडॉक को ऐसी फिल्म बनानी है हिंदी में, ये देख के आई वाज वेरी एक्साइटेड।
हम्म।
तो मैं बोला यार ये चांस तो नहीं छोड़ेंगे हम।
नहीं, very I think very brilliantly made. वो तो वो जो पूरा चटुकवाड़ी का सेट है, सेटअप है, ऐसा मतलब उसे देख के ही थोड़ा सा अंदर वाइब आ जाती है कि हाँ कुछ कुछ तो डार्क होने वाला है, कुछ तो इविल सा वहां है।
या ये हाँ, ये ना कोंकण में बहुत ज्यादा फॉरेस्ट एरिया है और पेड़ ऐसे बड़े-बड़े पेड़ और वहाँ पे बाग बोलते हैं उसको, जो आम के बगीचे हैं बहुत ज्यादा, या वहाँ पे डेंस फॉरेस्ट एरिया हर गांव के अराउंड अबाउट है।
हम्म।
तो जब मैंने विजुअलाइज किया था वो, तो मैंने पहली चीज विजुअलाइज की थी कि मुंजा अगर कोई पीपल के पेड़ पे रहेगा तो वो ऐसी जगह पे हो जहां गांव के लोग जाते ही नहीं है। और ना कोंकण में ऐसा एक फोर्ट है सुवर्ण दुर्ग नाम का, जो शिवा, शिवाजी महाराज का फोर्ट था, तो वो फोर्ट ऐसे एक आइलैंड पे है और अगर आप शोर पे खड़े रहते हो जमीन पे तो आपको आइलैंड और वो फोर्ट दिखता है, और वो फोर्ट अबेंडेंड है तो उसके अंदर पूरा वो जंगल बन चुका है।
हम्म। हम्म।
तो मेरा रेफरेंस था और मैंने मेरे आर्ट डायरेक्टर को, मैंने डीओपी को वो फोर्ट दिखाया था। मैं उसको वो फोर्ट पे तरह के वहां पे लेके भी गया था और मैंने उसको ये भी बताया था कि अगर हमें चेटुकवाड़ी बनानी है तो वो थोड़ा इस स्पेस में बनानी है। तो फिर हमने उसके फोटो निकाले और वो पूरा का पूरा सेट मुंबई में एक स्टूडियो के अंदर बनाया था।
और जैसे आपने कहा ना कि अ, ये वैसे तो कोंकण एरिया से आता है, लेकिन मैं भी देखता हूँ कि हमारे नॉर्थ साइड में, यूपी साइड में बहुत सारी ऐसी पेड़ होते हैं जिन पे धागा बंधा हुआ होता है, और यहाँ पे भी उसको मुंजा को ब्रह्म राक्षस के नाम से लोग बुलाते हैं और कहते हैं कि हाँ ये ऐसा होता है ब्राह्मण कल्चर में, मतलब ये ये सारी चीजें एग्जिस्ट करती हैं यहाँ भी।
या हाँ, करेक्ट, सही है। पर आप इंडिया को देखोगे तो उसका कल्चर कितना सिमिलर है ना।
हम्म।
अगर आप इवन कंतारा के जो पूरा उसका जो वेश है, उनको जो गेटअप है।
हम्म।
तो इवन कोंकण में अगर आपने मुंजा देखी है तो मुंजा की शुरुआत में ना जो एक सीन है जहां पे वो राक्षस के अवतार में एक आदमी नाच रहा है, तो वो भी रेफरेंस उधर का ही लोकल है।
हाँ, हाँ। हम्म।
गेटअप करके डीमंस के अवतार में नाचना, या जो होली में कोंकण में शंकासुर बोलते हैं उसको, कि असुर है वो, वो शंख में से आने वाला असुर है वो, तो शंखासुर।
अच्छा।
और वो हर होली के त्योहार में एक ऐसे ग्रुप होता है शंकासुर का, तो वो गांव में घूमते हैं और वो नाचते हैं वहां पे म्यूजिक पे, और उसको देखने के लिए लोग जमा होते हैं और वो होली के दिन ही आते हैं। तो वो शंकासुर, और मैंने कंतारा में देखा हुआ उसका अवतार, एंड I am sure हर ऐसे ऐसे एरियाज में ना इंडिया के ऐसे बहुत होते रहेंगे।
हाँ, भूता कोला जो।
लाइक मैंने देखा था नेपाल में भी ऐसे कुछ एक प्रथा है जहाँ पे वो मास्क पहन के नाचते हैं, या बंगाल में भी है।
हम्म।
तो ऐसे इतनी सारी जगहों पे है कि what is this then, it is that common Indian culture जो इवन if वो प्रांत बदल जाए पर वो कल्चर तो सेम ही है।
Common Indian culture. हाँ।
सो, इस साल 26 अक्टूबर को यानी हैलोवीन के पहले वाले सैटरडे को दिल्ली में श्री फोर्ट में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग हॉरर कॉन होने जा रहा है, जिसमें आप हॉरर से रिलेटेड बहुत सारे इंटरव्यूज, बहुत सारे किस्से, बहुत सारी कहानियां सुनोगे। मे बी मैं भी आऊंगा इस टाइम इस साल, बट अगर आप हॉरर फैन हो और अगर आप हॉरर कंटेंट फॉलो करते हो तो हॉरर कॉन में दिल्ली में आना बनता है। तो 26 अक्टूबर को हॉरर कॉन डेफिनेटली अटेंड करना श्री फोर्ट दिल्ली में।